आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये है MNS न्यूज नेटवर्क, मैं हूं आपके साथ आरती। आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। बीजेपी जिला उपाध्यक्ष ने महिला को बीच सड़क दी गंदी गालियां, कहा पुलिस भी तेरी रिपोर्ट नहीं लिखेंगी। मध्य प्रदेश के नीमच जिले में बीजेपी के स्थानीय नेता आम जनता से किस तरह का व्यवहार करते हैं, उसका ताजा उदाहरण है ये खबर। यहाँ बीजेपी के जिला उपाध्यक्ष और बड़े व्यापारियों में शुमार अनिल नागौरी महज इक्यावन रुपए के लिए टोल प्लाजा पर एक महिला से भिड़ गए। उन्होंने महिला को न केवल डांटा बल्कि उसके साथ गाली गलौज भी किया। सत्ता के नशे में चूर नागौरी इतना बौखला गए थे कि उन्हें दिखाई नहीं दिया कि उनकी रिकॉर्डिंग हो रही है। वे लगातार चिल्लाते जा रहे थे। टोल प्लाजा स्टाफ ने जैसे तैसे उन्हें समझा बुझाकर मामला शांत किया। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर VIRAL हो गया। बताया जा रहा है कि वीडियो 23 जून की शाम करीब 4 बजे का है। उस वक्त नागौरी परिजनों के साथ पिपलिया मंडी से नीमच की ओर जा रहे थे। इस बीच उनकी गाड़ी टोल प्लाजा से निकली। यहां मौजूद महिला स्टाफ ने उनका इक्यावन रुपए का टोल शुल्क काट दिया। टोल की पर्ची देख नागौरी बौखला गए। वे तुरंत गाड़ी से बाहर आए और युवती को बुरा भला कहने लगे। इस बीच शोर शराबा सुन टोल का पुरुष स्टाफ भी आ गया। पुरुष स्टाफ उनसे शांत रहने की अपील करने लगा। बीजेपी जिला उपाध्यक्ष ने महिला को दी गाली। नागौरी ने युवती से कहा, तेरी कोई रिपोर्ट भी नहीं लिखेगा, तू मुझे जानती नहीं है मैं कौन हूँ। वह इतने पर ही नहीं रुका, उसने महिला से गाली गलौज करना शुरू कर दिया। इस पर महिला ने भी नागौरी को जवाब दिया। महिला ने कहा, आपने मुझे गाली दी, यह गलत है। 36 सेकंड के इस वीडियो में बीजेपी नेता अनिल नागौरी पर छा रहा सत्ता का नशा स्पष्ट देखा जा सकता है। इक्यावन रुपए के लिए टोल कर्मी से उलझते हुए बीजेपी के इस नेता का यह वीडियो VIRAL होने के बाद अब इसकी आलोचना भी शुरू हो गई। आइए देखते हैं अगली खबर की तरफ। मुकेश अंबानी के साथ अमेरिकी स्टेट डिनर में शामिल हुई नीता अंबानी, पहना रिलायंस के स्वदेश ब्रांड का परिधान। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन और फर्स्ट लेडी जिल बाइडेन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सम्मान में गुरुवार 22 जून 2023 की शाम स्टेट डिनर को होस्ट किया। इस डिनर में रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर मुकेश अंबानी और उनकी पत्नी रिलायंस फाउंडेशन की फाउंडर और चेयरपर्सन नीता अंबानी ने भी शिरकत की। इस विशेष मौके पर नीता अंबानी पारंपरिक भारतीय पोशाक पहनकर व्हाइट हाउस में आयोजित स्टेट डिनर में शामिल हुई। इस खास मौके के लिए नीता अंबानी ने रिलायंस के ब्रांड स्वदेश की रेशम से बनी साड़ी चुनी। स्टेट डिनर में शामिल हुए 400 से ज्यादा हस्तियां। मुकेश अंबानी और नीता अंबानी के अलावा स्टेट डिनर में गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई और एप्पल के सीईओ टिम कुक समेत उद्योग जगत की बड़ी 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 हस्तियों और अरबपति उद्योगपतियों को आमंत्रित किया गया था। इस आयोजन के लिए 400 से अधिक मेहमानों को आमंत्रित किया गया था। उद्योगपति आनंद महिंद्रा, कारपोरेट दिग्गज इंदिरा नूई, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्य नडेला, एडोब के सीईओ शांतनु नारायण, मानवाधिकार कार्यकर्ता मार्टिन लूथर किंग तृतीय, टेनिस के दिग्गज खिलाड़ी बिली जीन किंग, फिल्मकार M Night Shyamalan, fashion designer Ralph Lauren, Grammy पुरस्कार विजेता जोशुआ बेल और उद्यमी फ्रैंक इस्लाम भी इस कार्यक्रम में शामिल हुए। स्टेट डिनर में रिलायंस इंडस्ट्रीज के सीएमडी मुकेश अंबानी और उनकी पत्नी नीता अंबानी, साथ में गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई और उनकी पत्नी अंजलि पिचाई। आइए देखते हैं अगली खबर की तरफ। कांग्रेस का जिला अध्यक्ष हूँ, उठाकर ले जाऊंगा। जमीन पर कब्जे को लेकर किसान को धमकाने का वीडियो VIRAL. छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में विशेष समुदाय के दबंगों ने किसान की जमीन पर कब्जा करने के लिए उसे धमकाया और जान से मारने की धमकी दी। किसान को धमकाने का वीडियो भी सामने आया। अपने आप को कांग्रेस का शहर जिला अध्यक्ष बताने वाले शेरू असलम की एक किसान को धमकाने का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर VIRAL हो रहा है। युवक की धमकी वाली वीडियो VIRAL. इस वीडियो में शेरू असलम किसान से उसकी जमीन के पास आकर धमकाते हुए कह रहा है कि ये मेरी जमीन है, दोबारा यहाँ दिखा तो उठाकर ले जाऊंगा। किसान उमेंद्र राम साहू ने जिले के कलेक्टर से इस मामले की शिकायत करते हुए न्याय की गुहार लगाई है। किसान का कहना है कि 22 तारीख को एक विशेष समुदाय का युवक जो अपने आप को कांग्रेस का शहर जिला अध्यक्ष बताता है, वह अपने साथियों के साथ आकर मुझे जमीन छोड़ने की धमकी देने लगा और मेरी जमीन पर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है। आरोपी अब तक पुलिस की गिरफ्त से बाहर। किसान ने अपनी शिकायत में बताया कि अपने आप को कांग्रेस का शहर जिला अध्यक्ष बताने वाले युवक ने मुझे धमकाते हुए कहा, यदि मेरे से पंगा लोगे तो मुझको जान से मार देगा। इस VIRAL वीडियो के बाद भी आरोपी अब तक पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। संवाददाता के कार्यवाहक एसपी राजेंद्र जायसवाल से मामले पर प्रतिक्रिया ली तो उन्होंने कहा कि मामले की शिकायत मिली है, शिकायत पर जांच की जा रही है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टालिंक, ट्विटर, आईकू, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त तो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।